ओम शांति। आपका प्रश्न है, ज्ञान क्या है, किसे और क्यों चाहिए? ज्ञान, जानकारी, सूचना, इंफॉर्मेशन। अब ये इंफॉर्मेशन, ज्ञान, ये सूचना, ये जानकारी किसको चाहिए और क्यों चाहिए? ज्ञान, इंफॉर्मेशन, सूचनाएँ आज दुनिया में फैली हुई हैं, सब सूचनाएँ दे रहे हैं। जो भी मिल रहा है सुनने को, देखने को, सब इंफॉर्मेशन है। परंतु वो इंफॉर्मेशन हमें कहाँ ले जाएँगी, किस काम आएँगी, ये हम अलग-अलग नजर से अलग-अलग देख सकते हैं। हमारे विद्वानों ने, हमारे शुभ चिंतकों ने हमारे लिए, चाहे वो माँ हो, चाहे वो पिता हो, चाहे वो टीचर हो, चाहे कोई भी हो, जो हमारा शुभ चिंतक है वह हमको अपनी समझ, इंफॉर्मेशंस हमारे बेटरमेंट के लिए हमें देता है। हमारे फ्रेंड्स, हमारे साथी जैसे हैं, जो इंफॉर्मेशंस उनके पास है वो इंफॉर्मेशंस हमें देते, परंतु ये सत्य का अभाव है। कोई इंफॉर्मेशन देते कौन है, लेता कौन है, ये अभाव जब दूर होता है तब सच्चाई समझ में आती है। सारी दुनिया के अंदर इस बात को महसूस किया जाता है कि सत्य ज्ञान देने वाला एक परम पिता, परम आत्मा है और कोई सत्य ज्ञान दे नहीं सकता।
अब परमपिता परमात्मा से सभी प्रेयर करते आए हैं, दया कर दान विद्या का हमें परमात्मा देना। सभी उस परम पिता परम आत्मा से ज्ञान चाहते हैं। सभी उस परम पिता परमात्मा से क्या चाहते हैं? ज्ञान। प्रेयर करेंगे, क्या चाहिए उनको? ज्ञान चाहिए। अब उस ज्ञान को लेने के लिए प्रेयर तो हम जाकर करते हैं परम पिता परम आत्मा से, परंतु हम ये नहीं जानते कि परम पिता परमात्मा कौन है। क्राइस्ट है, बुद्ध है, महावीर है, गुरु नानक है, राम है, कृष्ण है, शंकर है, शिवलिंग है, कौन है? आज इंसान कम और परमात्मा अधिक हो। ये सबकी बुद्धि में है कि परम आत्मा ही सत्य ज्ञान दे सकता है, इसलिए सभी परमात्मा से ही सत्य ज्ञान लेने की इच्छा करते हैं। बहुत सिंपल भाषा में भी यही कहा जाता है, जब भगवान अक्कल बांट रहा था तो तुम कहाँ सोए हुए थे। इसका मतलब है कि जरूर कभी भगवान ने अकल बांटी होगी, कभी परमात्मा ने अकल बांटी होगी। भगवान ज्ञान देता है, कब ज्ञान देता है और किससे ज्ञान देता है? अब हमें सबसे पहले परमपिता परमात्मा आकर स्वयं का परिचय देते कि मुझे सारा संसार परमात्मा मानता है, सभी मेरी तरफ उंगली करते हैं, ऊपर वाला जाने। मेरे निराकार शिवलिंग की सभी 33 करोड़ देवी देवता पूजा अर्चना करते हैं, शायद ही कोई मंदिर हो जहां शिवलिंग ना हो।
नियम अनुसार मंदिर बनाया जाएगा तो शिवलिंग वहाँ ज़रूर रखा जाएगा। तो परमपिता परमात्मा ने समझाया, मुसलमान भाई भी हज करने जाते हैं, वहाँ भी गोल काले रंग का शिवलिंग, जिसे वो अपनी भाषा में संग ए अस्वद कहते हैं, काला एक पत्थर कहते हैं, खुदा का यादगार पत्थर कहते हैं, खुदा नहीं कहते। तो हमें समझ में आता है, सभी परमात्मा को एक परमात्मा को ही मानते हैं, दो को नहीं। सभी कहते हैं कि परमात्मा एक है, जिसे वेदों में ओम कहा, हिंदी में उसका अर्थ है ज्योति, कहते हैं आत्मा भी ज्योति, परमात्मा भी ज्योति, जिसे गुरु नानक जी ने कहा एक ओम आकार, परमात्मा एक ओम आकार का है। वेदों में ओम कहा गया, ओम का हिंदी में अर्थ है ज्योति, तो गुरु नानक जी ने भी उसी भाषा के आधार पर कहा, एक नूर ते सब जग उपजा कौन भले कौन मंदे। मुसलमान भाई भी हज करने जाते हैं, वहाँ भी गोल काले रंग का पत्थर रखा है, वो भी कहते हैं खुदा एक नूर है, प्रकाश है। ओम माना प्रकाश, नूर माना प्रकाश, ज्योति माना प्रकाश। परमात्मा एक सूक्ष्म अति सूक्ष्म प्रकाश है, ज्योति है, जो सारे संसार के अंधेरे को दूर करता है। वो ज्ञान का सागर है, वो सत्य ज्ञान देता है, वो आकर अपनी पहचान देता है और उसके साथ हमें पहचान देता है कि हम आत्मा कौन हैं, हम आत्मा कहाँ से आई हैं। हम अपने आप को शरीर समझे बैठे थे, परमात्मा ने आके बताया, बच्चे आप ये शरीर नहीं हो, ये शरीर तो मिट्टी का पुतला है, ये तो बिना आत्मा के शरीर है। जब इसमें आत्मा आती है तो ये चलता फिरता इंसान बनता है।
तो तुम जीव आत्मा बनते हो जब जीव को धारण करते हो। आत्मा जीव को धारण करती है, आत्मा शरीर को धारण करती है, आत्मा नहीं है तो इस शरीर को कोई धारण नहीं कर सकता। ये सत्य ज्ञान परम पिता परमात्मा आकर देते हैं, जिसे आप और विस्तार से जानना चाहें तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सारा ज्ञान ए टू जेड आप समझ सकते हैं। बेसिक कोर्स नीचे राजयोग चित्र प्रदर्शनी एक एक चित्र पर अच्छी तरह समझाया गया है। फिर परमात्मा आकर हमें ज्ञान देते सृष्टि के आदि, मध्य और अंत का, के संसार कैसे चलता है, कैसे इस पृथ्वी पर स्वर्ग आता है और कैसे इस पृथ्वी पर नरक आता है। सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, ये चारों युग लगातार चलते ही रहते हैं। कैसे चलते रहते हैं ये भी परमपिता परमात्मा आकर समझाते। और परमपिता परमात्मा ने बड़ा अद्भुत रहस्य भी हमें समझाया कि ये सृष्टि का नाटक पांच हजार साल का है, जो हूबहू हर पांच हजार साल बाद रिपीट होता रहता है। इस अद्भुत रहस्य के अंदर आप यहाँ पहली बार नहीं आए हो, आप पांच हजार वर्ष पूर्व भी आए थे, इसी स्थान पर इसी समय इसी प्रकार से अब आए हैं और हर पांच हजार वर्ष पश्चात आते रहेंगे। क्यों? क्यों आते रहेंगे? क्योंकि सृष्टि रूपी नाटक के हर पांच हजार वर्ष पश्चात हूबहू पुनरावृत्ति होती है। यह हमारी कर्मों की गति को परमात्मा ने आके समझाया। जो राज हम नहीं जानते थे, जो इस दुनिया में हमें कहीं समझ में नहीं आ सकते थे, वो राज परमपिता परमात्मा आकर देते हैं। इसलिए वो ज्ञान का सागर है, पवित्रता का सागर है। तो परमात्मा आकर हमें वो सूचनाएं देते हैं जो संसार में हमें कोई भी मनुष्य, कोई भी धर्म ग्रंथ नहीं दे सकता था। इसलिए इसे ज्ञान का तीसरा नेत्र भी कहा जाता है। और ये ज्ञान लेती कौन है? आत्मा लेती है। ये ज्ञान आत्मा लेती है, ज्ञान देने वाला परमात्मा है। और ये ज्ञान आत्मा को किस लिए चाहिए?
ये ज्ञान आत्मा को चाहिए तमसो मां ज्योतिर्गमय होने के लिए। ये ज्ञान आत्मा को चाहिए मृत्युर्मा अमृतो गमय होने के लिए। ये ज्ञान आत्मा को चाहिए पतित से पावन बनने के लिए। ये ज्ञान आत्मा को चाहिए भ्रष्टाचारी से श्रेष्ठाचारी बनने के लिए, चरित्रहीन से चरित्रवान बनने के लिए। ये हर आत्मा को ज्ञान चाहिए। परमात्मा आकर सारे संसार की एक एक आत्मा को आकर ये सत्य ज्ञान देते। कितनी सिंपल सी बात में हमें समझा देते हैं, कैसे सहज हमें समझा देते हैं कि आप एक अमर आत्मा हो। ये शरीर आपका वस्त्र है, शरीर आपका वस्त्र है और आप इस शरीर को चलाने वाली आत्मा है, जिसे गीता में लिखा गया कि शरीर है रथ, आत्मा है रथी। शरीर है रथ, आत्मा है रथी। जब इस शरीर में आत्मा नहीं होती तो इसे कहते हैं आरथी। और जब आत्मा इससे सवार होती है तो इसे चैतन्य कहा जाता है, इसे कहा जाता है जीव आत्मा। दुनिया वाले जीव कहते हैं, परंतु आत्मा और जीव दोनों अलग-अलग हैं। जीव शरीर को कहा जाता है और आत्मा इसके चलाने वाले को कहा जाता है। तो हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है कि हम आत्मा हैं और हम अमर आत्मा हैं, हम आत्माओं का पिता परमात्मा है। इस प्रकार ये वंडरफुल knowledge, जिसे ज्ञान का तीसरा नेत्र कहा जाता है, जिसे समझ कहा जाता है, जो हम इन आंखों से कभी नहीं देख पाए थे, जो ज्ञान इन कानों से कभी सुन नहीं पाए थे, वो परम पिता परमात्मा आकर दे रहे। और हर आत्मा का ये अधिकार है कि वो आकर इस ज्ञान को ले और अपना भाग्य श्रेष्ठ बनाए।
और अच्छी तरह से समझना हो तो आप अपने नज़दीक के किसी प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय से संपर्क करें और बेसिक कोर्स के सारे वीडियो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। आप उनको देखकर इस अद्भुत ज्ञान को अच्छी तरह समझ सकते हैं। फिर भी आपके मन में कोई प्रश्न उठता है जिसका आंसर आपको वहाँ नहीं मिलता है तो आपका अधिकार है कि आप 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें, 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।